एक बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है गाइज, जो कि cgl में पूछा गया है। आप SSC बोलो कि SSC के किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किसी भी एग्जाम में। वैसे ये क्वेश्चन cgl का है दो हज़ार इक्कीस का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार ट्राई करो, जरूर ट्राई करना, मजा आएगा आपको। तो यहाँ पे चलिए क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। बोल रहा है X Y are two rivers, sorry two points on a river. तो यहाँ पे XY हमने एक पॉइंट मान लिया, X and Y, और P Q divide करता है इसको, P and Q divide करता है इक्वल पार्ट्स में, थ्री इक्वल पार्ट्स। तो यहाँ पे थ्री तीन इक्वल पार्ट्स हो गए। The river flow इधर साइड करता है, ठीक है, इधर साइड river फ्लो कर रहा है X से Y की साइड। अब क्या होता है कि time taken by boat to row from X to, यहाँ से यहाँ तक टाइम टेकन बाई, और and from Y to Q, Y to Q का जो टाइम टेकन है वो दिया हुआ है फोर एक्स और फाइव एक्स हम इसको मान लेते हैं, ठीक है। फोर एक्स एंड हमने फाइव एक्स इसको मान लिया कि टाइम टेकन है। The ratio of speed of boat, देखो क्वेश्चन पढ़ने में कितना टफ लग रहा है कि आपको बोट स्ट्रीम, बोट स्ट्रीम मतलब क्या होता है, स्पीड ऑफ बोट बी मान लेते हैं और स्पीड ऑफ जो धारा है, ठीक है, धारा को डी मान लेते हैं, ठीक है। तो ये प्लस माइनस आपको पता होगा, इतना पता होगा क्योंकि इस क्वेश्चन में मैं बेसिक नहीं बता सकता हूँ। अगर आपको धारा नाव से रिलेटेड अगर बेसिक जानना है तो मैं उसके लिए प्लेलिस्ट आपको इस चैनल पर मिल जाएगा, जाके आप देख सकते हो। उम्मीद है कि आपको कहाँ प्लस और कहाँ माइनस है आ, कर रहा हूँ, ये चीज़ें आपको समझ में आएंगी या फिर पहले से पता होंगी। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखो, यहाँ पे टाइम का रेशियो दिया हुआ है और हमें पता है कि ये इक्वल पार्ट्स हैं, यानी कि यहाँ पे इसको टू एक्स टाइम लग रहा है, यहाँ पे भी टू एक्स टाइम लग रहा है, क्योंकि स्पीड अगर x से q की तरफ जाएगा तो स्पीड तो चेंज नहीं होगा, और ये अगर बराबर भागे तो जितना टाइम इधर लग रहा है उतना टाइम इधर लगेगा। सिमिलरली अगर पी क्यू में इसको इतना टाइम लग रहा है, ठीक है, इधर से जाने टाइम, तो आने टाइम अगर ये बराबर भागे तो इधर इसको फाइव एक्स लग रहा है, यानी कि P से Q तक भी फाइव एक्स लगेगा लगेगा, ठीक है, यानी कि जो टाइम है आने का टाइम उसमें फाइव एक्स लगेगा। हमें टाइम का रेशियो दिया हुआ है, time is equal to distance upon time होता है। डिस्टेंस पी क्यू को अगर देखें हम, पी क्यू को ये डिस्टेंस हो गया, और जब ये इधर साइड जा रहा है, ध्यान समझ पा रहे होगे आप, जब ये इधर साइड जा रहा है तो यानी कि स्पीड ऑफ बोट प्लस धारा का स्पीड मिल जा रहा है, ठीक है। Distance divided by speed is equal to क्या होता है, टाइम। टाइम का वैल्यू क्या दिया हुआ हमारा, टू एक्स। सिमिलरली जब ये इधर साइड से आ रहा है तो पी क्यू डिस्टेंस है और P Q divided by B minus D हो जाएगा, क्योंकि धारा तो इधर साइड बहेगी और ये आदमी इधर साइड आएगा, धारा इधर साइड बहेगी और आदमी इधर साइड आएगा, इसलिए b minus D हो जाएगा is equal to हमारा टाइम कितना लग रहा है फाइव एक्स। ठीक है, अब मैं इन चीजों को मिटा दे रहा हूं, आप इसको एक बार ध्यान से पॉज करके देख सकते हो, कॉपी में भी बना सकते हो। ठीक है, अब इसको हम सॉल्व करते हैं क्योंकि उसका काम खत्म हो गया जितना हमको जरूरत था। अब यहाँ पे पी क्यू का वैल्यू हम रख सकते हैं कि b plus D, ठीक है, is equal to sorry into two x into two x is equal to five x into b minus d। इस चीज को आप डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हो कि b plus d divided by b minus d is equal to, इसका रेशियो निकल जाएगा, क्या निकल जाएगा two x divided by five x, या फिर x से x आप कैंसिल भी कर सकते हो। अब हमें क्या निकालना है, हमें क्या निकालना है कि धारा का स्पीड यानी कि b plus D, यानी कि जब वो speed of boat down stream जा रहा है टू the current, current मतलब बस धारा का स्पीड, तो b plus D already हमारे पास फाइव मालूम है, ठीक है, और हमें d का वैल्यू निकालना। अगर आप इसको इक्वेशन की तरह ट्रीट करो कि b minus d is equal to five दिया हुआ है, b minus d is equal to two दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है, तो अब आप इसको सॉल्व करोगे, बस ऐड करना है, तो ये ये कट जाएगा, two d is equal to seven आ जाएगा और d sorry b is equal to three point five आएगा, और b is equal to अगर थ्री पॉइंट फाइव यहाँ रखते हो तो d is equal to one point five हो जाएगा। ठीक है, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा बताइए आप लोग कि b is to b plus d is to d का वैल्यू, d का वैल्यू हमें अभी तुरंत मिल गया कि one point five and d का वैल्यू, b plus D का वैल्यू हमें पहले से दिया हुआ है फाइव, तो इक्वेशन ये भी बन जाएगा। अगर आप इसको और सॉल्व करना चाहो, पॉइंट हटाना चाहो, तो टेन is to three भी हम इसको इस चीज को लिख सकते हैं। ठीक है, टेन is to three भी लिख सकते हो, five to one point five भी लिख सकते हो, कुछ अंतर नहीं है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन आसान था, नहीं आसान उतना भी नहीं था, बस आपको ढंग से बस करते जाना था, मतलब जो भी बोला गया है बस आपको करते जाना है, क्वेश्चन बनते जाएगा और आंसर आपका आ जाएगा। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। देखते हैं और SSC के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको।